और आप सबको तो मालूम ही है कि एक तरफ इनका परिवार है और दूसरी तरफ बी आरेस के नेता जिनोंने आप से जमीन छीनी है आप सबसे जमीन छीनी वक्ष से भी जमीन छीनी मी अंदर दकर नूँची राइतल दकर नूँची वालू भूम लाक कुन नारू तो देखिए आज आप इतनी बड़ी तादाद में याँ खड़े हैं बहुत समय से इंतजार कर रहे हैं कि मैं क्या बात करूंगी आप से तो मैं आप से आपकी काम की बात करना चाहती हूँ जो चुनाओ का समय होता है वो क्या समय होता है वो सोचने का समय होता है देश प्रदेश की जनता की जागरुक को जागरुक बनने का समय बनता है और ये समझने की जरूरत होती है इस समय कि आपके नेता कैसे हैं राजरितिक दल कैसे हैं कैसी सरकार आप चाहते हैं साधार नंगा येलक्षन समयम लो येन्निकल समय में वेलाव उन्टुन नंटे इलक्षन लो ये विदंगा उन्टाई येलक्षन लो कुरिंची वच्चे टट्वोंटी प्रभुत्वाल आयना नायकु लायना येट्वोंटी माडल माटलार्तारू वाल वच्चनंक मान येम जेसतारू वार एट्वोंटी पनलू येम जेसारू राबोय स्थिति गतुलो येमी जेसतार ने विश्यालू ये प्रुन नड़स्तु उन्टाई आपका प्रदेश नया प्रदेश है दस सालों से पहले ही बना और दस सालों से आपके प्रदेश में ब्यारेस की सरकार है ये प्रदेश आपकी महनत से बना है आप में से लोग वो लोग हैं जिन्होंने इस प्रदेश के बनने के लिए अंदोलन किया आप ही के त्याग से आप ही की महनत से जाना जाता है आज भी अगर दुनिया में आपकी पहचान है तो ये आपने पहचान बनाई है अपनी महनत से यहां के किसानों ने यहां के युवाओं ने टक्नीकी हुनर से और यहां की महिलाओं ने इस प्रदेश की हिफाजात करना इसे सुरक्षित रखना इसके लिए सही निर्ने लेना ये आपकी जिम्मेदारी बनती है और इस जिम्मेदारी को निभाने के लिए सबसे महत्वपून चीज आपका वोट होता है तो वोट देने के समय हमें क्या समझना पड़ता है हमें समझना पड़ता है कि निता की नियत क्या है उस राजनेतिक डल की नीतियां क्या है और किस तरे से हमारा फाइदा आपका फाइदा जनता का फाइदा वोट वेसे मुंदू इस समय हमें ये भी सोचना पड़ता है कि जितने शहीदों ने अपनी जान दी इस प्रदेश को बनाने के लिए उनकी सहादत व्यर्थ नहीं होनी चाहिए तो आज यहां खड़े हुए मैं आपके प्रदेश की जो हलात है जो आपकी समस्याएं है जो आपके मुद्दे हैं उनके बारे में बात करना चाहती हूँ यहां पे नौजवान कितने हाथ उठाओ सबी नौजवान अंदर वो इवकुले बताओ जरा कि इस इन दस सालों में कितनों को रोजगार मिला है कितनों को नौकरी मिली है आपको मालूम है कि आपका प्रदेश बेरोजगारी में सबसे जो उचे प्रदेश है जिन में सबसे ज़ादा बेरोजगारी है उन में से है होता है कि नहीं आईता है कावा बहुत सारे नौजवानों ने आत्महत्या भी की है इसके चलते एक लड़की ने आत्महत्या की और इस सरकार ने कहा कि उसने फॉर्म भी नहीं भरा था बाद में पता चला कि ये जूट है कि उसने फॉर्म भरा था उसने पूरी कोशिश की थी जब उसने आत्महत्या की तो उसके परिवार को सुरक्षा देने के बजाए मदद देने के बजाए उसके बारे में गलत पाते बोली तो आज तेलंगाना का युवा क्या उमीद रख सकता है महनात करने के बावजूद रोजगार नहीं मिलता पेपर देने के बावजूद रोजगार नहीं मिलता पेपर लेक लीक हो जाते हैं उसमें कोरप्षन होता है भरष्टाचार होता है तो आगे की उमीद क्या रख सकते हैं आशा क्या हो सकती है नौजवान की प्रदेश में जो सरकार है वो आपके भवष्यं को खालिज करती हैं उसके साथ-साथ-जब इस तरेगे हाथ से होते हैं और जब दुख की वज़े से एक लड़ती आत्माहत्या करती हैं तो उसकी जिन्दगी भी खारिज करने की बात करते हैं युवा देश को बनाता है आप ही की उर्जा देखो आप इधर आए हो आप में कितनी उर्जा है आप सुनना चाहते हो कि क्या कह रहे हैं हम आपकी जो उर्जा है वही इस देश को बनाती है इस देश को मजबूत करती है कॉंग्रेस की जहां जहां सरकारे हैं वहां हमने रोजगार दिलवाने की पूरी कोशिश की है राजिस्थान में दो लाग से जादा रोजगार दिलवाए हैं और चत्तिस गण में ग्रामीन रोजगार को बढ़ाया है यहां तेलंगाना के लिए हमारी एक ग्योजना है एक विजन है कि किस तरह से हम तेलंगाना प्रदेश के युवाओं को मजबूत बना सकते हैं आपको अपने पैरों पे खड़े होने की मजबूती और शक्ती दे सकते हैं तेलंगाना युवगल पट्लकूडा कांग्रेस पार्टी की अंते शुद्धं इच्चित शुद्धी हुंदी राबोय रोजल लो इतलंगाना रास्टम लो युवगल योका पात्रे लाउंडाली कांग्रेस पार्टी तेलंगाना रास्टम लो जिस्तुंदी जिस तरह आपके आज पेपर लीक हो रहे हैं उस समस्या को हल करने के लिए एक जॉब कैलेंडर निकालना चाहते हैं कि दोल नाख रोजगार आपको दिल्वाएंगे जिस तरह से हमने राजस्थान में दिल्वाएंगे हैं और जॉब कैलेंडर के ताहफ यह फिञ्स्ट हो जाएगा की कौन से डेट आपके रिज़ल्ट आएंगे कौन से डेट आपके जॉब की नोटेस आएगी ये विदांगा नायते ये पेपरों लीगुगार जरुगुथ उन्टी कुम्ब को नालनो आपडानिकी कांग्रेस पार्टी वोक चित्त शुद्धितो उन्न दी दानी कोसमे में में मुझ जॉब कैलेंडर अने थिसकराबो तुन नामू ये जॉब कैलेंडर लो ये रोध न परिक्ष उन्टुन दी ये रोध न परिक्ष योक का फलितालो उस्ताई आ परिक्ष फलितालो निलकॉल्प वललगे यड़वांटि उद्योगा लोस्ताई चात्रों को पांच लाक रुपए की मदद मिलेगी और जिले में हर जिले में इंटरनेशनल स्कूल के स्कूल बनाना चाहते हम जब आप सरकार चुनते हों तो सबसे जरूरी चीज क्या होती है सरकार का एक विजन होना चाहिए एक रोड मैप होना चाहिए कि आपके प्रदेश को आपके जीवन की जो मुश्किलें उन समस्याओं को दूर करने के लिए किस तरह से वविश्य को मस्भूत करने के लिए वो सरकार काम करेगी साथार नंगा प्रभुत्वम पत्ला प्रजल योक्का आलोच न इला उंटुंद नंटे निलकोल्प बढ़ना प्रभुत्वालू रेपू मा आशयाला अनुगनंगा नडवालानी मा पुरोगति दो मुंदु केल्ला लानी राबोय रोजुल्लो मा इवकुलू मा वालू पु मैं जानती हूं घर का काम छोड़के आई होगी मी अंदर की खिमापन अड़कुत नानो मीर अंदर ना को सब इंटलो उन्ना पतियं नी वदलेसी ना को सम वेच चुस्तुन नारने विश्यम ना को तेलसू मैं आपका दर्थ समझती हूं मैं भी महिलाउं मैं जानती हूं कि साब जितना भी समाज का बोजह है आप उठाती हूं ना अक्का चल्लाला समस्य उरिजना को पूर्ति का तेलसू वल्ला बादन उने अर्दम चेसको अगल उता समाजम लो उन्नट वोंटी अत्यत्य समस्य लो ना अक्का चल्लाले लेवने तुतारने विश्यम ना को आजकल देश भर में बहुत महंगाई है और उस महंगाई का सामना सबसे जो मुश्किले हैं सबसे ज़्यादा आप उनका सामना करती हैं घर में कोई बिमार पड़ जाता है तो घबराठ होती होगी कि किस तने से इलाज कराएं कैसे करें दुकान जाती हो कुछ खरीदने के लिए तो कभी-कभी खाली हाथ वापिस आ जाती होगी क्योंकि एतनी महंगाई बढ़ गई है कि मुश्किले ही बढ़ती चली जा रही है गाउं गाउं में इन्होंने शराब की दुकाने खोल रखी हैं जिससे सबसे दुख आपको उठाना पड़ता है सबसे जादा यह रोजु ग्रामा ग्रामम लोग उड़ा वाइन शापलू बिल्ट शापलू तिरचारू यह बिल्ट शापलू वाइन शापला त्वारा अत्यंता बादक बादक करंगा उनना जीवितम ना महिला आका चिलल लदे आपका जीवन मुश्किलों से भरा हुआ है और मैं जानती हूँ कि आप सरकार से यही चाहती है कि अपनी मुश्किलों के सामना करने के लिए आपकी थोड़ी मदद हो जाए थोड़ी सहायता हो जाए आपके प्रदेश में महिलाओं के साथ अत्याचार बहुत होता है और आपकी सुरक्षा आपके सम्मान के लिए भी सरकार ने काफी नहीं किया काबटी मी सुरक्षत गुरूंची मी गवरवां गुरूंची गुड़ा यह का प्रबुत्तों महिललापटल दिसकुनट वंट येट्वंटी चरियलू खनबाड़ूट लेदू कॉंग्रेस पाटी ये समझती है कि आपको कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है और आज कल केंद्र सरकार और यहां की मौजूदा जो प्रदेश सरकार है उनकी नीतियों की वज़े से आपको महंगाई का कितना बोज आपके कंधों पर है इसलिए हमने तै किया है कि हर महीने आपको पच्चिस सो रुपे महिलाओं को दिये जाएंगे उनके खातों में आपको मालूम है कि जब हमारी सरकार करनाटका में बनी कुछ महीनों पहले तब से पूरे करनाटका में महिलाओं की बस की यात्रा फ्री में होती है हमारी सरकार बनेगी तो यहां तेलेंगाना में भी सब महिलाओं के लिए सारी बस यात्रा फ्री होंगी